Hello everyone, welcome back to the channel. So आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं obituaries से रिलेटेड Current Affairs की, यानी कि ऐसे व्यक्ति जो बहुत इंपॉर्टेंट थे, उनका हाल ही में निधन हुआ है, तो उनके बारे में हम देखेंगे किस फील्ड से बिलोंग करते थे और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ उनके बारे में है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पंडित बिरजू महाराज कौन थे? तो पंडित बिरजू महाराज ये एक डांसर थे। कौन से डांसर थे? कथक डांसर थे। ठीक है, इनके बारे में देखें तो ये कथक डांसर थे पंडित बिरजू महाराज। कहाँ से? उत्तर प्रदेश से। रिसेंटली इनका निधन हो गया है। ये बिलोंग करते थे कथक के लखनऊ कालका बिंदादिन घराना से और इन्हें नाइनटीन सिक्सटी, नाइनटीन एटी सिक्स में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। लता मंगेशकर को भारत रत्न पुरस्कार कब दिया गया था? तो इन्हें भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था 2001 में। इनका भी कुछ समय पहले निधन हो गया है। और इनके बारे में देखें तो इन्हें स्वर कोकिला के नाम से भी जानते हैं और भारत रत्न 2001 में और 1989 में इन्हें दादा साहब फाल्के अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। शिव कुमार शर्मा निम्नलिखित में से किस उपकरण से संबंधित थे? तो ये संबंधित थे संतूर से, संतूर वादक थे। इनके बारे में देखें तो ये एक इंडियन क्लासिकल म्यूजिशियन और संतूर प्लेयर थे जिनका निधन हो गया। इन्हें पद्म विभूषण से 2001 में सम्मानित किया गया था और 1986 में संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। मेलिना साल्विनी का हाल ही में निधन हो गया। वह किस नृत्य शैली से संबंधित थी? तो ये काफ़ी न्यूज़ में थी क्योंकि ये फ्रांस से बिलोंग करती थी और ये कथकली की एक फेमस डांसर थी। तो इनके बारे में देखिए, ये फ्रांस से थी, कथकली की डांसर थी जिनका निधन हो गया। 2019 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। और कथकली की हम बात कर रहे थे कौन से स्टेट का ये एक डांस है, क्लासिकल डांस है, तो ये केरला का है। ठीक है, और कथकली के अलावा मोहिनीअट्टम ये भी केरला का एक क्लासिकल डांस है। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो ये है, ये थे जनरल बिपिन रावत, जो कि हमारे पहले सीडीएस थे। सीडीएस यानी कि chief of defence staff. General Bipin Rawat sir जो थे, इनकी मृत्यु कैसे हुई थी? हेलीकॉप्टर क्रैश से। तमिलनाडु में ये हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था। हेलीकॉप्टर कौन सा था? M I seventeen V five. ये एक रशियन बिल्ड हेलीकॉप्टर था और काफ़ी पुराना था। सीडीएस की बात करें तो ये मिलिट्री हेड होता है इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स का। इसका एम है to integrate the armed forces in India. तीनों जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं इनके बीच में समन्वय स्थापित करना और इमरजेंसी की स्थिति में ताकि इजीली सभी चीज़ें हो पाए। ठीक है, और ये जो पोजीशन है इसको अनाउंस किया गया था 2019 में, 15 अगस्त 2019 में by the prime minister Narendra Modi. Next question है, पंडित भजन सोपोरी ये किस इंस्ट्रूमेंट से एसोसिएटेड थे, जुड़े हुए थे, किस इंस्ट्रूमेंट को ये बजाते थे? तो ये संतूर वादक ये भी थे।
और इन्हें 2004 में पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राष्ट्रीय महिला आयोग इसकी जो प्रथम अध्यक्ष थी, अध्यक्ष थी इनका नाम था जयंती पटनायक। इनका नाम है, ठीक है, ये चली गई पर इनका नाम तो अभी भी रहेगा। जयंती पटनायक है इनका नाम, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। और इनके बारे में देखिए, फर्स्ट चेयरमैन है ये एनसीडब्ल्यू यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की। और ये जो कमीशन है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। 1992 में इसकी स्थापना हुई थी और हाल ही में अभी रिसेंटली इनकी इसकी जो चेयरपर्सन है उनका नाम है रेखा शर्मा। एम विजयन का हाल ही में निधन हो गया है। वह निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? एम विजयन जो थे एक बायोलॉजिस्ट थे। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। इनके बारे में देखिए तो एक एमिनेंट स्ट्रक्चरल बायोलॉजिस्ट थे, कहाँ से? केरला से बिलोंग करते थे। और इन्हें शांति स्वरूप भटनागर प्राइज़ जो साइंस का अवार्ड है ये इन्हें मिल चुका है और साथ ही में पद्मश्री से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। आर नागस्वामी निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? तो ये कौन थे? ये एक हिस्टोरियन थे, ठीक है, जिनका हाल ही में निधन हुआ। कहाँ से? तमिलनाडु से। और इन्हें पद्म भूषण 2018 में दिया जा चुका है। नारायण देवनाथ कौन थे? तो नारायण देवनाथ जैसा आप पिक्चर में देख रहे होंगे ये कार्टूनिस्ट थे। और इनके बारे में देखें तो इंडियन कॉमिक आर्टिस्ट, राइटर और इलस्ट्रेटर थे जिनकी हाल ही में मृत्यु हुई है, निधन हुआ है। ये क्रिएटर थे एक पॉपुलर कार्टून कैरेक्टर के, बंतुल द ग्रेट और हंदा भोंदा, ठीक है। और इन्हें 2021 में बहुत रिसेंटली पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। सिडनी पोइटियर कौन थे? सिडनी पोइटियर ये एक एक्टर थे, ठीक है, जिनकी हाल ही में मृत्यु हुई। हॉलीवुड के एक एक्टर थे और इसलिए ये इनके बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये फर्स्ट ब्लैक ऑस्कर विनर रह चुके हैं। हाल ही में किस देश की मानवीय कार्यकर्ता बिल्किस एधी का निधन हो गया? तो ये पाकिस्तान की एक ह्यूमैनिटेरियन एक्टिविस्ट थी जिनका हाल ही में निधन हो गया। इनके बारे में देखिए तो इन्हें द मदर ऑफ पाकिस्तान के नाम से जाना जाता है। ये एधी फाउंडेशन की फाउंडर रह चुकी हैं जो कि एक सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है। इन्होंने एक इंडियन गर्ल गीता को अडॉप्ट किया था और समझौता एक्सप्रेस में गीता को इन्होंने अकेला पाया और फिर उसके बाद अडॉप्ट किया। 2015 में गीता को पाकिस्तान से इंडिया वापस लेकर आया गया था। अभी बात कर लेते हैं लिस्टिंग में, तो सबसे पहले हैं बिरजू शाह, ये इंडियन बॉक्सर हैं जिनका हाल ही में निधन हुआ। Queen Elizabeth second, former queen of the United Kingdom, इनका भी निधन हो गया था एट द एज ऑफ 96। यहाँ पर आप पिक्चर भी देख रहे होंगे। फिर उसके बाद है रामचंद्र माझी जो कि इंडियन भोजपुरी फोक डांसर हैं। ये फेमस हैं इनके लौंडा नाच के लिए, ठीक है, लौंडा नाच परफॉर्मर रहे हैं ये और इन्हें 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था।
कमल नारायण सिंह ये former chief justice of India हैं और ये शॉर्टेस्ट इनका कार्यकाल रहा था 18 दिन का, ठीक है, as as a chief justice. Next बात करते हैं सी जंगा रेड्डी, ये बीजेपी के फर्स्ट टॉर्च ब्यूरर थे लोकसभा में। फिर उसके बाद है नेक्स्ट शाओली मित्रा, वेस्ट बंगाल की, ये इंडियन थिएटर एक्ट्रेस थी, इनका भी हाल ही में निधन हुआ और इन्हें पद्मश्री 2009 में सम्मानित किया गया था इससे। फिर है एम के प्रसाद, ये एक एनवायरमेंटलिस्ट और सेव साइलेंट वैली कैंपेनर रह चुके हैं जिनका निधन हो गया है। सिंधुताई सपकाल, ये इंडियन सोशल वर्कर थी, इन्हें मदर ऑफ ऑर्फन के नाम से जाना जाता था और 2021 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था और हाल ही में इनका निधन हो गया। नेक्स्ट है स्कॉट हॉल, ये अमेरिकन प्रोफेशनल रेसलर थे जिनका निधन हो गया। उसके बाद है एस एफ रॉड्रिक्स, ये former chief of army staff थे इंडियन आर्मी के जिनका निधन हो गया। उसके बाद है नेक्स्ट प्रवीण कुमार सोबती, ये महाभारत में भीम के जो एक्टर थे, यहाँ आप देख रहे होंगे भीम के कैरेक्टर को इन्होंने प्ले किया था महाभारत में, प्रवीण कुमार सोबती, इनका निधन हो गया था। उसके बाद है इब्राहिम सुतार, ये इंडियन सोशल वर्कर और पोएट थे जिन्हें कबीर ऑफ कर्नाटका के नाम से जाना जाता था और 2018 में इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। उसके बाद है वाई किबाकी, ये फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ केन्या थे जिन्हें जिनकी अभी हाल ही में मृत्यु हो गई, निधन हो गया। बीना पानी मोहंती, ये Indian writer, Odia writer basically थे और इन्हें पद्मश्री से 2020 में सम्मानित किया गया था जिनका निधन हो गया। रिचर्ड हावर्ड, ये अमेरिकन पोएट थे जिनका निधन हो गया। स्टीफन विहिट विलहिट, ये यूएसए से बिलोंग करते थे, ये क्रिएटर थे जीआईएफ के। जीआईएफ आप यूज़ करते होंगे ना, ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट, इसके क्रिएटर थे और इनका हाल ही में निधन हो गया। उसके बाद हैं शहाबुद्दीन अहमद, ये फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ बांग्लादेश हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट बात करते हैं यूरी अवरबक, ये रशिया से थे, ये वर्ल्ड के ओल्डेस्ट चेस ग्रैंड मास्टर थे जिनका निधन हो गया। रजत कुमार कर, ये इंडियन राइटर थे और लॉर्ड जगन्नाथ की रथ यात्रा के ये लॉन्गेस्ट कमेंटेटर रह चुके हैं, पद्मश्री से इन्हें 2021 में सम्मानित किया गया था। जेडी रिम्बाई, ये फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हैं मेघालय के जिनका हाल ही में निधन हुआ। एल्वेरा ब्रिटो, ये फॉर्मर इंडियन कैप्टन हैं हॉकी के जिनका निधन हो गया है। नेक्स्ट हैं वरिंदर सिंह, ये इंडियन फील्ड इंडियन में आ, मतलब इंडियन हॉकी प्लेयर थे। क्या नाम है? वरिंदर सिंह, ठीक है, स्पोर्ट्स पर्सन हॉकी प्लेयर थे जिनका निधन हो गया। उसके बाद है अंजलाई पोन्नुसामी, ये इंडियन फ्रीडम फाइटर थे जिनका निधन हो गया है। के के यानी कि कृष्ण कुमार कुन्नथ सिंगर थे एक, ठीक है, इंडियन प्लेबैक सिंगर जिनका निधन हो गया। सिद्धू मूसेवाला पंजाबी सिंगर थे ये भी, जिन्हें गोली मारकर इनकी हत्या कर, कर दी गई थी। शिवाजी पटनायक ये ओडिशा से थे, ये फेमस कम्युनिस्ट लीडर थे, ठीक है, जिनका निधन हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट है राकेश झुनझुनवाला, ये वेटरन स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर रह चुके हैं जिनका निधन हो गया है। सुशोवन बैनर्जी ये famous as Bengal's one rupee doctor, Bengal के वन रूपी डॉक्टर के रूप में ये फेमस थे और इन्हें पद्मश्री 2020 में इससे सम्मानित किया गया था। David Trimble first minister of Northern Ireland और इन्हें नोबेल पीस प्राइज़ उन्नीस सौ अट्ठानवे में मिल चुका है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। अजय कुमार परिदा इंडियन बायोलॉजिस्ट थे और इन्हें 2014 में पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। उसके बाद है मिखाइल गोर्बाचेव। आपने अगर वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ी होगी तो उसमें आपने ये नाम बहुत सुना होगा कोल्ड वॉर के समय पर। तो ये लास्ट सोवियत लीडर थे जिन्होंने कोल्ड वॉर को समाप्त करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और इनका निधन हो गया हाल ही में। उसके बाद है अभिजीत सेन, इंडियन इकोनॉमिस्ट और फॉर्मर प्लानिंग कमीशन मेंबर रह चुके हैं। पद्म भूषण से 2010 में इन्हें सम्मानित किया गया था। साइरस मिस्त्री ये टाटा सन्स के चेयरमैन थे, फॉर्मर चेयरमैन, और इनकी रोड एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। बी शेख अली ये इंडियन हिस्टोरियन थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट हैं स्वामी स्वरूपानंद सरस्वती, द्वारका पीठ शंकराचार्य से बिलोंग करते हैं, इनकी मृत्यु हो गई हाल ही में, निधन हो गया। नरेश कुमार ये टेनिस स्टार और फॉर्मर डेविस कप कैप्टन थे जिनका निधन हो गया। राजू श्रीवास्तव, आप लोगों ने इनकी कॉमेडी देखी होगी, इंडियन इंडियन एक्टर और कॉमेडियन थे जिनका निधन हो गया। पद्मश्री अवार्डी आचार्य रामायत्न शुक्ला ये एक संस्कृत स्कॉलर थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। लुइस फ्लेचर ये यूएसए से थे, ऑस्कर विनिंग एक्ट्रेस थी ये, जिनका निधन हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट है पुनीत राजकुमार, तमिलनाडु के एक एक्टर थे, ये तमिलनाडु से बिलोंग करते थे, साउथ के एक्टर थे जिनका निधन हो गया। निर्मला मिश्रा ये वेटरन बंगाली सिंगर रह चुके हैं जिनका निधन हो गया। जॉनी फेमिशन ये former Australian boxing world champion रह चुके हैं। उसके बाद है ए आई ए डी एम के के पहले एम पी जिनका नाम है माया थेवर, तमिलनाडु से थी ये जिनका निधन हो गया है। Amitabh Chaudhary former B C C I के सेक्रेटरी थे जिनका निधन हो गया है। उसके बाद है नारायण, ये केरला के पहले ट्राइबल नॉवलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थे। नेक्स्ट है समर बद्रू बनर्जी, ये फॉर्मर ओलंपिक फुटबॉल कैप्टन रह चुके थे। सैयद सिब्ते राजी ये फॉर्मर झारखंड के गवर्नर हैं, ठीक है, जिनका निधन हुआ है। अब्दुल गफ्फार नाडियावाला ये वेटरन प्रोड्यूसर थे जिनका निधन हो गया। ओपेक के सेक्रेटरी जनरल जिनका नाम था, जिनका नाम है मोहम्मद बारकिंदो, इनका निधन हो गया है। ओपेक की बात कर ले तो इसकी फुल फॉर्म है organisation of petroleum exporting countries, जिसका हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में। शिंजो आबे फॉर्मर जापान के प्राइम मिनिस्टर थे, ये इनकी हत्या कर दी गई थी। 2021 में भारत का जो सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है पद्म विभूषण, उससे इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। उसके बाद नेक्स्ट है अवधेश कौशल, ये सोशल वर्कर थे, रिसेंटली पास्ड अवे, इन्हें पद्मश्री 1986 में दिया जा चुका है। उसके बाद है doctor V Krishnamurthy, father of Indian PSU इन्हें कहा जाता है। पीएसयू यानी कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स। इनका रिसेंटली निधन हुआ, तमिलनाडु से ये थे और ये बहुत सारे पीएसयूज़ के चेयरमैन रह चुके हैं, जैसे कि भेल, सेल, मारुति सुजुकी। इन्हें पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण तीनों से सम्मानित किया जा चुका है। पद्म विभूषण 2007 में मिला था। नेक्स्ट है हमारे पास चोवल्लूर कृष्ण कृष्णकुट्टी। ये एक लिरिसिस्ट, ऑथर और जर्नलिस्ट थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। पीटर ब्रुक यूके से बिलोंग करते थे, one of the world's most innovative theatre directors में से एक थे ये। ई एन सुधीर केरला से बिलोंग करते थे, फॉर्मर इंडिया इंडियन गोलकीपर ये रह चुके हैं। तरुण मजूमदार ये वेटरन फिल्म मेकर थे और इन्हें 1990 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका था। पी गोपीनाथन नायर केरला से बिलोंग करते थे, एक फ्रीडम फाइटर थे ये। जो हमारा क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था, उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और 2016 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। बी के सिंगल ये फादर ऑफ इंडियन इंटरनेट के नाम से इन्हें जाना जाता है, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। इनामुल हक ये बांग्लादेश के थे, फेमस आर्कियोलॉजिस्ट, इन्हें पद्मश्री से 2020 में सम्मानित किया गया था। भूपिंदर सिंह इंडियन म्यूजिशियन और गज़ल सिंगर रह चुके हैं, जिनका निधन हो गया है। उसके बाद हैं अछूतन कुडलूर, ये एब्स्ट्रैक्ट आर्टिस्ट थे जिनका निधन हो गया। डॉक्टर अजय कुमार परिदा साइंटिस्ट और डायरेक्टर थे इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंसेज के और 2014 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। उसके बाद नेक्स्ट हैं शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान, यूएई के प्रेसिडेंट, इनका भी निधन हो गया। बीबी गुरुंग ये फॉर्मर सीएम सिक्किम सिक्किम के थे जिनका निधन हो चुका है। उसके बाद है Ramesh Chandra Lahoti, thirty fifth chief justice of India थे जिनका निधन हो गया है। शकुंतला चौधरी असम से बिलोंग करती थी, सोशल वर्कर और फ्रीडम फाइटर थी। 2022 में पद्मश्री इन्हें दिया जा चुका है। फिर उसके बाद है हेमानंद बिस्वाल, ये पहले ट्राइबल सीएम थे ओडिशा के, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। बप्पी लहरी इंडियन सिंगर जिनका निधन हो गया था। शांति देवी इंडियन सोशल वर्कर हैं, कहाँ से? ओडिशा से बिलोंग करती थी, पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है 2021 में। कमल खान इंडियन जर्नलिस्ट थे। एंड्रयू साइमंड्स ये ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर थे जिनका निधन हो गया। प्रफुल्ल कर ये ओडिया म्यूजिशियन, सिंगर, लिरिसिस्ट और राइटर थे। 2015 में पद्मश्री से इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट हैं कुमुदबेन जोशी, ये गवर्नर थी आंध्र प्रदेश की।
Rod Marsh legendary Australian cricketer थे जिनका निधन हो गया। शेन वॉर्न ये भी ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर थे। और थिच नाट हान वियतनाम के बुद्धिस्ट मॉन्क थे जिनका निधन हो गया। उसके बाद लास्ट में ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, शिव कुमार शर्मा निम्नलिखित में से किस उपकरण से संबंधित थे? ऑप्शंस हैं तबला, संतूर, फ्लूट, वीणा। इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा और उसी के साथ ये वीडियो यहीं खत्म होती है। Thank you so much watching the video. जय हिंद।